नमस्कार दोस्तों, Aru Legal Academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के सेगमेंट में हम बात करेंगे कि DM और एसपी में कौन powerful होता है। तो चलिए बात करते हैं, लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जो भी मैं इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड करता हूं उसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसे आप यूपीएससी का एग्ज़ाम देते हैं, IAS का एग्ज़ाम देते हैं, तो उसके लिए जिनकी अच्छी रैंक आती है वो लोग डीएम बनते हैं, यानी आईएएस ऑफिसर बनते हैं, और जिनकी रैंक थोड़ी सी कम आती है तो उनको आईपीएस मिलता है, यानी वो पुलिस विभाग में जाते हैं। तो ये अंतर होता है। जो डीएम होते हैं वो एडीएम बनते हैं, जो आईएएस का एग्ज़ाम जिनकी रैंक अच्छी आती है वो एडीएम बनते हैं या डीएम बनते हैं, जिनकी रैंक थोड़ी कम आती है वो एएसपी, एसपी या जैसे बड़े ज़िले हैं तो उनको एसएसपी का पद मिलता है। तो दोस्तों, जो डीएम होते हैं वो धारा 144 का आदेश दे सकते हैं, यानी अगर कहीं भी दंगा हो रहा है तो कर्फ्यू का आदेश दे सकते हैं, लेकिन एसपी के पास ये पावर नहीं होती। और दोस्तों, अगर कहीं भी कोई दंगे की स्थिति आती है तो वहाँ पर जैसे गोली चलाने का आदेश है तो वो डीएम दे सकते हैं, लेकिन एसपी के पास ये पावर नहीं होती। और दोस्तों, जैसे कोई भी पुलिस विभाग के अधिकारी का ट्रांसफ़र करना हुआ तो जो एसपी होते हैं वो ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, उनके पास ये पावर नहीं होती, लेकिन डीएम की परमिशन के बिना वो ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, डीएम की परमिशन लेनी होती है। तो डीएम ज़्यादा powerful होते हैं। और जो डीएम होते हैं दोस्तों, वो पूरे ज़िले की कमान संभालते हैं। उनके जितने भी ज़िले में विभाग होते हैं, 30 से 35 विभाग, वो सारे विभाग डीएम को देखने होते हैं, उनका सारा निरीक्षण डीएम ही करते हैं। लेकिन जो एसपी होते हैं, एसपी के पास सिर्फ पुलिस विभाग की पावर होती है, वो पुलिस विभाग का ही निरीक्षण कर सकते हैं या उसमें कोई सुधार कर सकते हैं। और दोस्तों, जैसे कि आप डीएम जो होते हैं उनके पास सारा विभाग होता है ज़िले का, कि ज़िले में कौन सी व्यवस्था देखनी है और किस प्रकार से कार्य करना है, सारे विभागों का वो निरीक्षण जाकर कर सकते हैं, उस पर कार्रवाई भी कर सकते हैं। लेकिन एसपी के पास सिर्फ पुलिस विभाग की पावर होती है, वो पुलिस विभाग का ही निरीक्षण कर सकते हैं और वहाँ पे जो भी सुधार करने की आवश्यकता होती है वो कर सकते हैं। और दोस्तों, जैसे कोई भी जो एसपी होते हैं, अगर वो कैप पहने हैं तो उनके जैसे वर्दी पहने हैं, वर्दी में अगर कैप लगाए हैं, टोपी लगाए हैं, तो उनको जो डीएम होते हैं उनकी सैल्यूट करना पड़ता है, यानी डीएम को सैल्यूट करना पड़ता है एसपी को। लेकिन एसपी को सैल्यूट, जो एसपी सैल्यूट करते हैं डीएम को, लेकिन वो वर्दी में होते हैं तभी, यानी कैप लगाए हों तभी। और जो एसपी होते हैं उनकी प्रॉपर वर्दी होती है, यूनिफॉर्म पहनते हैं, लेकिन जो डीएम होते हैं वो सिविल ड्रेस में रहते हैं, उनकी कोई भी प्रॉपर जो सिविल ड्रेस नॉर्मल में रहते हैं, वो वर्दी नहीं पहनते। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का लेक्चर ज़रूर पसंद आएगा। और अगले लेक्चर में बात करेंगे कि डीएम के जो कार्य होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, एसपी के कार्य किस प्रकार से होते हैं, तो इस बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन वीडियो को अगर वीडियो आपकी जानकारी जो मैंने दी है आपको अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर दीजिए। आज के लिए इतना ही। Thank you so much watching for this video. Stay connected. जय हिंद एंड जय भारत।